चीनी सेना से खूनी संघर्ष के दौरान लद्दाख के गलवान में भारत के 20 जवान शहीद हो गए। इस खबर से पूरे देश में गुस्सा है और विपक्षी पार्टियां भी इस मुद्दे पर सरकार को घेरने का प्रयास कर रही हैं।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
अब जवानों की शहादत पर कांग्रेस पार्टी की भी प्रतिक्रिया आई है। कांग्रेस ने ट्वीट कर केंद्र सरकार को घेरने की कोशिश की है। कांग्रेस ने ट्वीट किया है कि चीन दावा कर रहा है कि वह भारतीय जवान हमारे क्षेत्र में आए। पीएम मोदी दावा कर रहे हैं कि चीन कभी हमारे क्षेत्र में नहीं आया। गलवान घाटी में हमारे 20 जवान शहीद हो गए। क्या पीएम मोदी साफ करेंगे कि जवान क्यों शहीद हो गए, वह किसके क्षेत्र में शहीद हुए? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को सर्वदलीय बैठक के बाद कहा था कि ना तो कोई हमारी सीमा में घुसा हुआ है और ना ही हमारी कोई पोस्ट किसी दूसरे के कब्जे में है। लद्दाख में हमारे 20 जांबाज शहीद हुए, लेकिन जिन्होंने भारत माता की तरफ आंख उठाकर देखा था उन्हें वो सबक सिखाकर गए। और अब प्रधानमंत्री मोदी के इसी बयान पर राहुल गांधी ने सवाल किया है और पूछा है कि अगर वह ज़मीन चीन की थी जहां भारतीय जवान शहीद हुए तो हमारे सैनिकों को क्यों मारा गया, उन्हें कहाँ मारा गया। वहीं दूसरी ओर राहुल गांधी की ओर से बार-बार उठाए जा रहे सवालों के बीच गृह मंत्री अमित शाह ने गलवान घाटी में झड़प के दौरान सवाल, अ, घायल हुए एक सैनिक के पिता का वीडियो रिट्वीट किया है। शाह ने वीडियो रिट्वीट करते हुए कहा है कि एक बहादुर सैनिक के पिता का राहुल गांधी को संदेश साफ है। गृहमंत्री अमित शाह ने कहा कि ऐसे समय में जब पूरा देश एकजुट है तो राहुल गांधी को भी अच्छी राजनीति से ऊपर उठना चाहिए। राहुल गांधी को भी राष्ट्रहित के साथ मजबूती से खड़े होना चाहिए। गौरतलब है कि गृह मंत्री अमित शाह ने घायल सैनिक के पिता का वीडियो रिट्वीट किया, जिसमें बहादुर सैनिक के पिता यह कह रहे हैं कि भारतीय सेना एक मजबूत सेना है।